कि मुझे वो दिन याद आते हैं कि जब मैं कि पी एम भी नहीं था सी एम भी नहीं था नेता भी नहीं था कि उस समय कि एक जिग्याशू के तौर पर कि यहां आप सब के बीच आया करता था कि इस धर्ती को देखना कि इसे समझना कि मन में कितने ही सवाल लेकर कर आता था कि जब मैं किसी पतपर नहीं था कि उससे पहले भी कि मैं अमेरिका के करीब करीब कि 29 स्टेट्स में कि दोरा कर चुका था कि उसके बाद कि जब मैं सीम बना तो टेकनोलोजी के माध्यम से कि आपके साथ जुड़ने का सिल्षिला जारी रहा है कि पीएम रहते हुए मैंने आप से अपार्ष ने पाया है अपन तो पाया है दोहजार चौदा मैं मेडिशन स्क्वार दोहजार पंद्रा मैं साउन होसे दोहजार उन्नी मैं हुस्टन दोहजार तेईस में वसिंग्टन और अब दोहजार चौविस में नियोर्क और आप लोग हर बार पिछला रेकॉर्ड तोड़ देते हैं साथियों मैं हमेशा से आपके सामर्थ को भारतिय डायस्पोरा के सामर्थ को समस्ता रहा हूं जब मेरे पास कोई सरकारी पद नहीं था तब भी समस्ता था और आज भी समस्ता हूं आप सब मेरे लिए हमेशा से भारत के सबसे मजबूत ब्रेंड एम्बेसेडर रहे हैं और इसलिए मैं आप सब को राश्ट दूत कहता हूं आपने अमेरिका को भारत से और भारत को अमेरिका से कनेक्ट किया हैं आपका स्कील आपका टैलेंट आपका कमिट्मेंट इसका कोई मुकाबला नहीं है आप साथ समंदर पार भले आये गए हैं लेकिन कोई समंदर इतना गहरा नहीं जो दिल की गहराईयों में बसे हिंदुस्तान को आप से दूर कर सके हैं मां भारती ने जो हमें सिखाया है वो हम कभी भी भूल नहीं सकते हैं कि हम जहां भी जाते हैं सब को परिवार मानकर उनसे घुल मिल जाते हैं कि डाइवर्सिटी को समझना कि डाइवर्सिटी को जीना कि उसे अपने जीवन में उतार रहा यह हमारे समस्कारों में हैं हमारी जगों में हैं हम उस देश के बासी है जहां सेंक्रों भाषाएं हैं सेंक्रों बोलिया हैं दुनिया के सारे मत है पंथ है फिर भी हम एक बनकर नेक बनकर आगे बढ़ रहें यहां इस हॉल में ही देखिये कोई तमिल बोलता है कोई तेलुगू कोई मलयालम तो कोई कंड़ा कोई पंजाबी तो कोई मराठी और तो कोई गुजराती प्राशा अनेक है लेकिन भाव एक है और वो भाव है भारत माता की वो भाव है भारतियता दुनिया के साथ जुड़ने के लिए यह हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है सबसे बड़ी ताकत है यही वैल्यूज हमें सहज रुप से ही विश्व बंधु बनाती है हमारे यहां कहा जाता है तेन तक तेन भुन्जिता यानि जो त्याग करते हैं बेही भोग पाते हैं हम दूसरों का भना करके त्याग करके सुख पाते हैं और हम किसी भी देश में रहे कि यह भावना नहीं बदलती है कि हम दिस सोसाइटी में रहते हैं कि वहां ज्यादा से ज्यादा योगदान करते हैं यहां अमेरिका में आपने डॉक्टर्स के रूप में रिसर्चर्स के रूप में टेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अभी उस समय पहले ही तो यहाँ T20 क्रिकेट वर्लकप हुआ था और USA की टीम क्या गजब खेली और उस टीम में यहाँ रह रहे है भारतियों का जो योगदान था वो भी दुनिया ने देखा है साथियों दुनिया के लिए कि AI का मतलब है आर्टिफिशल इंट्रिजेंस लेकिन मैं मानता हूं कि AI का मतलब है अमेरिकन इंडियान अमेरिका इंडिया यह स्पिरीट है और वही तो नई दुनिया का AI पावर है यही AI स्पिरीट भारत अमेरिका रिस्तों को नई उंचाई दे रहा है मैं आप सभी को इंडियन दाइसपुरा को सल्यूट करता हूं I salute you all साथियों मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ हर लीडर के मुझे भारती ये डायस्पोरा की तारी भी सुनता हूँ कल ही प्रेजडेंट बाइडन मुझे डेलावेर में अपने घर ले गए थे उनकी आत्मियता उनकी घर में जोशी मेरे लिए दिल छिव लेने वाला मोमेंट रहा ये सम्मान 140 करोड भारतियों का है ये सम्मान आपका है आपके पुर्शार्थ का है ये सम्मान यहां रहने वाले लाखों भारतियों का है मैं प्रेसिडेंट बाइडन का आभार करूंगा और साथ ही आपका भी आभार वेक्त करूंगा साथियों 2024 का ये साल पूरी दुनिया के लिए बहुत एहम है एक तरफ दुनिया के कई देशों के बीच संगर्श है तनाव है तो दूसरी तरफ कई देशों में डेमोक्रेसी का जश्ण चल रहा है भारत और अमेरिका डेमोक्रेसी के जश्ण में भी एक साथ है यहां अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और भारत में चुनाव हो चुके हैं भारत में हुए यह इलेक्शन यूमन हिस्ट्री के अब तक के सबसे बड़े चुनाव थे आप कल्पना कर सकते हैं अमेरिका की कूल आबादी से भी करीब दो गुने वोटर्स कितना ही नहीं है पूरे यूरोप की कूल आबादी से ज़्यादा वोटर्स इतने सारे लोगों ने भारत में अपना वोट डाले कि जब हम भारत की डेमोक्राजी का उसका स्केल देखते हैं तो और भी गर्व होता है तीन महने का पोलिंग प्रोसेस पंदरा मिलियन यानि डेड़ करोर लोगों का पोलिंग स्टाफ एक मिलियन यानि दस लाग से ज्यादा पोलिंग स्टेशन डाई हजार से जादा पॉलिटिकल पार्टीज आठ हजार से जादा केंडिडेट्स अलग अलग भासाओं के हजारों न्यूज़ पेपर्स सेकडो रेडियो स्टेशन सेकडो टीवी न्यूज चैनल करोडो सोचल मिडिया एकाउंट्स लाखों सोचल मिडिया चैनल्स यह सब भारत की डेमोक्राइसी को वाइब्रनेट मराते हैं यह फ्रीडम अप एक्स्प्रेशन के विस्तार का दोर है इस लेवल की स्ट्रिटनी से होकर हमारे देश की चुनावी प्रक्रिया गुजरती है और साथ्यों इस लंबी चुनावी प्रक्रिया से गुजर कर इस बार भारत में कुछ अभूत पुर्व हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है अपकी बार अपकी बार अपकी बार साथ्यों तीसरी बार हमारी सरकार की वापसी हुई है और ऐसा पिछले साथ सालों में भारत में नहीं हुआ था भारत की जंता ने ये जोया नया मेंडेट दिया है उसके माइने बहुत है और बहुत बड़े भी है ये तीसरे टम में हमें बहुत बड़े लक्ष सादने हैं हमें तीन गुना ताकत और तीन गुना गती के साथ आगे बढ़ना है आपको एक शब्द याद रहेगा पुष्प और मैं पुष्प को डिफाइन करता हूँ P for progressive भारत U for unstoppable भारत S for spiritual भारत Act for humanity फसको सबर्पित भारत P for prosperous भारत यानि पुष्प पुष्प की पांच पंखुडियों को मिला कर ही विख्सित भारत बनाएंगे साथ्यों साथ्यों मैं भारत का पहला प्रधानमंत्री हु जिसका जन्म आजादी के बाद हुआ आजादी के अंदोलन में करोणो भारतियों ने स्वराज के लिए जीवन खपा दिया था उन्होंने अपना हीत नहीं देखा अपने कंफर्ट जो उनकी चिंता नहीं की वो तो बस देश की आजादी के लिए सब कुछ भूल कर अंग्रेजों से लड़ने चल पड़े थे उस सफर में किसी को फांसी का फंदा बिला किसी के सरीर को गोलियों से भून दिया गया को यांतनाय सहते हुए जेल में ही गुजर गया कईयों की जमानी जिन्दगी जैल में कब गई साथियों हम देश के लिए मर नहीं पाए लेकिन हम देश के लिए जरूर जी सकते हैं मन ना हमारे नसीब नहीं था जीना हमारे नसीब है पहले दिन से मेरा मन और मेरा मिशन एक दम क्लियर रहा है मैं स्वराज के लिए जीवन नहीं दे पाया लेकिन मैंने तै किया सुराज और समर्द्य भारत के लिए जीवन समर्पित करूंगा मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा रहा जिसमें मैं सालों साल तक पुरे देश में घुमता रहा भटकता रहा जहां खाना मिला वहां खा लिया जहां सोने को मिला वहां सो लिया समंदर के किनारे से लेकर पहड़ों तक रेगिस्तान से लेकर बर्फिली चोटियों तक मैं हर खेत्र के लोगों से मिला उनको जाना समझा मैंने अपने देश के जीवन अपने देश के संस्कृति अपने देश की चुनोतियों का फर्स्ट हैंड एक्सपिरियंस लिया वो भी एक वक्त था जब मैंने अपनी देशा कुछ और पाई की थी लिके नियती ने मुझे राजनीती में पहुंचा दिया कि कभी नहीं सोचा था कि एक दिन चीप मिनिस्टर बनूंगा और बना तो गुजरात का लॉंगे सर्विंग चीप मिनिस्टर बन गया तेरा साल तक गुजरात का चीप मिनिस्टर रहा इसके बाद लोगों ने प्रमोशन देकर मुझे प्राइमिस्टर बना दिया लेकिन दसकों तक देश के कौने में कौने में जाकर मैंने जो सीखा है उसीने चाहे राज्य हो या कैंद्र मेरे सेवा के मोडल को मेरे गवर्नेंस के मोडल को इतना सफल बनाया है पिछले दस सान में इस गवर्नेंस मोडल के सबलत आपने देखी है पूरी दुनिया ने देखी है और अब देश के लोगों ने बहुत बड़े भरोसे के साथ मुझे यह तीसरा टम स्वंपा है यह थर्टम में मैं तीन गुना जादा दाइत्व बोद के साथ आगे बढ़ रहा हूं साथियों आज भारत दुनिया के सबसे युवा देशों में से एक है भारत एनर्जी से भरा हुआ है सपनों से भरा हुआ है रोज नए किर्द्यमान हर रोज नई खबर आज ही एक और बहुत अच्छी खबर मिली है चेस ओलंपियाड में मैंस और मिमेंस दोनों में भारत को गोल्ड मिला है लेकिन एक और बात बता हुँ जब जाजा तालिया बजाने पड़ेगी यह लगभग सो साल के इत्याज में पहली बार हुआ है पूरे देश को हर हिंदुस्तानी को हमारे चेस प्लेयर्ज पर बहुत गर्व है एक और ए-आई है जो भारत को ड्राइव कर रही है और वो कौन सा और है वो है एक पर एस्परेशनल आई फर इंडिया एस्परेशनल इंडिया यह नया फोर्थ है नई उर्जा है आज करोड़ो भारतियों की एस्परेशन भारत की ग्रोथ को ड्राइव कर रही है हर एस्परेशन नए एचिवमेंट को जन्म देती है और हर एचिवमेंट नए एस्परेशन के लिए खाद पानी बन रही है एक दसक में भारत दस्वे नंबर से दस्वे नंबर से पांच्वे नंबर की एकोनोमी बन गया अब हर भारतिये चाहता है कि भारत जल्दी से थर्ड लर्जेस्ट एकोनोमी बने आज देश के एक बहुत बड़े वर्के की बेसिक नीड्स पुरी हो रही है पिछले दस साल में करोरों लोगों को क्लीन कुकिंग गैस की सुविधा मिली है उनके घर तक पाइप से साब पानी पहुंचने लगा है उनके घर में बिली कनेक्शन पहुंचा है उनके लिए करोडों टॉइलेट्स बने हैं ऐसे करोडों लोग अब क्वालिटी लाइफ चाहते हैं साथियों अब भारत के लोगों को सिर्फ रोड नहीं उन्हें शांदार एक्स्प्रेस वे चाहिए अब भारत के लोगों को सिर्फ रेल कनेक्टिविटी नहीं उन्हें हाई स्पीड ट्रेन चाहिए हर भारत के बारत के हर शहर के पेचा आए उसके यहां मेट्रो चले भारत के हर शहर के पेचा आए उसका अपना एरपोर्ट हो देश का हर नागरी हर गाउं शायर चाहता है कि उसके हां दुनिया की बेश्ट विधाएं हो और इसका नतीजा हम देख रहे हैं 2014 में भारत के सिर्फ पांच शहरों में मेट्रो थी आज 23 शहरों में मेट्रो है आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेट्वर्क भारत में है और इसका हर दिन विस्तार हो रहा है साथियों 2014 में भारत के सिर्फ 70 शहरों में 70 शहरों में एरपोर्ट्स थे आज 140 से जादा शहरों में एरपोर्ट्स है 2014 में 100 से भी कम ग्राम पंचायतों में ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी थी 100 से भी कम आज 2 लाग से भी जादा पंचायतों में ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी है 2014 में भारत में 140 मिलियन यानि 14 करोड के आसपास LPG कंजुमर थे आज भारत में 310 मिलियन यानि 31 करोड से जादा एलपीजी कंजुमर है जिस काम में पहले सालों लग जाते थे वो काम अब महिनों में खत्म हो रहा है आज भारत के लोगों में एक आत्म विश्वाथ है एक संकल्प है मंजिल तक पहुंचने का इरादा है भारत में देवलप्मेंट एक पीपन्स मूवमेंट बन रहा है और हर भारतिय विकास के इस मूवमेंट में बराबर का पार्टनर बन गया है उसे भरोजा है भारत की सफलता पर भारत की उपलब्दियों पर साथियों भारत आज लेंड अफ ऑपर्चुनिटीज है अवस्वरों की दर्ति है अब भारत आउसरों का इंतजार नहीं करता अब भारत आउसरों का निर्मान करता है बीते दस साल में भारत ने हर सेक्टर में अपर्चुनिटीज का एक नया लॉंचिंग पैड तयार किया है आप देखिए सिर्फ एक दसक में ही और ये बात आप सब को गर्व देगी सिर्फ एक दसक में ही पचीस करोड लोग एक दसक में ही पचीस करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं ये कैसे हुआ इसलिए हुआ हमने पुरानी सोच बदली एप प्रोच बदली हुआ हमने गरीब को एंपावर करने पर फोकस किया पचास करोड एन फाइव हंडेड मिलियन से ज्यादा लोगों को बैंकिंग सिस्टम से जोड़ा पस्पन करोड याने 550 मिलियन से ज्यादा लोगों को पात लाख रुप्य तक का प्री मेडिकल ट्रीटमेंट देना चार करोड याने 40 मिलियन से ज्यादा फैमिलिस को पक्के घर देना को लेटरल फ्री लोन्स का सिस्टम बनाकर करोड लोगों को इस अप्रेडिक क्रेडिक से जोड़ना ऐसे अनेको काम हुए तब इतने लोगों ने खुद ने गरीबी को हराया और वो गरीबी से निकल करके आज यही नियो मिडल क्लास भारत के डेवलप्मेंट को तेज गती दे रहा है साथियों हमने विमेन वेलफर के साथ ही विमेन लेट डेवलप्मेंट पर फोकस किया सरकार ने जो करोडो घर बनवाए उनकी रजिस्ट्री महिलाओं के नाम हुई है जो करोडो बैंक खाते खुले उसमें आधे से ज्यादा खाते महिलाओं के खाते खुले दस साथ में भारत की दस करोड महिलाएं माइक्रो एंट्रप्रेनर्शिप स्कीम से जुड़ी है मैं आपको एक और एक्जामपल देता हूं हम भारत में एग्रिकल्चर को टेक्नोलोजी के साथ जोड़ने में अनेक प्रयास कर रहें कि उसमें आज खेती में किसानी में भरपूर मात्रा में ड्रोन का उप्यों आज भारत में नजर आता है कि शायद ड्रोन आपके लिए नई बात नहीं है तेकि नई बात यह है इसकी जिम्मेदारी कौन समालता है पता है यह रूरल विमेन के पास है हम हजारों महिलाओं को ड्रोन पाइलर्स बना रहे हैं कि अग्रिकल्टर में टेक्नलोजी का यह बहुत बड़ा रिवलुशन गाउं की महिलाएं लेकर आ रही है कि साथियों कि जो एरिया पहले निगलेख प्रेड़ से वह आज कि देश की प्राइवरिटी है आज भारत जितना कनेक्टेड है उतना पहले कभी नहीं रहा आप हैरान होंगे आज भारत का 5G मार्केट बताओं बुरा नहीं लगेगा ना आज भारत का 5G मार्केट अमेरिका से भी बड़ा हो चुका है और यह दो साल के बीतर बीतर हुआ है अब तो भारत मेड इन इंडिया सीश जी पर काम कर रहा है यह कैसे हुआ यह इसलिए हुआ क्योंकि हमने इस सेक्टर को आब आगे बढ़ाने के लिए पॉलिसीस बनाई हमने मेड इन इंडिया टेक्नलोलोजी पर काम किया हमने सस्टे डेटा पर मोबाइल फोन मैनुफेक्टरिंग पर फोकस किया आज दुनिया का करीब करीब हर बड़ा मोबाइल ब्रांड मेड इन इंडिया है आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्टरर है एक जमाना था मेरे आने से पहले जब हम मोबाइल इंपोर्टर है थे आज हम मोबाइल एक्सपोर्टर बन गए हैं साथ्यों अब भारत पीछे नहीं चलता अब भारत नई व्यवस्ताय बनाता है अब भारत ने तृत्व करता है भारत ने डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्टर्टर डिपी आई का नया कंसेप दुनिया को दिया है डिपी आई ने इक्वेलिटी को प्रमोट किया है यह करप्शन को कम करने का भी बहुत बड़ा माध्यम बन गया है भारत का यूपी आई आज पुरित दुनिया को आकरशित कर रहा है आपकी जेब में वॉलेट है लेकिन भारत में लोगों की जेब के साथ ही कौन में वॉलेट है अने भारतिय अब अपने डॉक्यमेंट्स फिजिकल फोल्डर्स में नहीं रखते हैं उनके पाद डीजी लोकर है वो एरपॉर्ट में जाते हैं तो डीजी यात्रा से सीमलेस ट्राविल करते हैं यह डीजीटल पब्लिक इंफ्रासक्टर जॉब्स इनोवेशन और इससे जुड़ी हर टेकनोलोजी का लॉंचिंग पैड बन गया साथियों भारत भारत अब रुकने वाला नहीं है भारत अब थमने वाला नहीं है भारत चाहता है दुनिया में जादा से जादा डिवाइस मेड इन इंडिया चीप पर चले हमने सेमिकंड़क्टर सेक्टर को भारत की तेज ग्रोथ का आधार बनाया है पिछले साल जून में भारत ने सेमिकंड़क्टर सेक्टर के लिए इंसेंटिव गोशित किये थे इसके कुछी महिनों बाद माइक्रोन की पहली सेमिकंड़क्टर यूनीट का सेला न्याद भी हो गया अब तक भारत में ऐसी पांच यूनीट्स स्विकृत हो चुकी है वो दिन दुर नहीं जब आप मेड इन इंडिया चीप यहां अमेरिका में भी देखेंगे यह छोटी सी चीप विक्सित भारत की उडान को नई उंचाई पर ले जाए और यह मोदी की गारंटी है साथियों आज भारत में रिफॉर्म्स के लिए जो कन्विक्शन जो कमिट्मेंट है वो अभूत पुर्वा है हमारा ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्रेम इसका बहुत बड़ा उदार है दुनिया की 17 परसेंट पुपुलेशन होने के बाउजूद ग्लोबल कार्बन एमिशन में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ 4 परसेंट है दुनिया को बरबाद करने में हमारा कोई रोल नहीं है पूरी दुनिया की तुलना में एक तरह से एने पह सकते हैं ना के बराबर है हम भी सिर्फ कार्बन फ्यूइल जला कर अपनी ग्रोध को सपोर्ट कर सकते हैं थे लेकिन हमने ग्रीन ट्रांजिशन का रास्ता चुना प्रकृती प्रेम के हमारे संस्कारों ने हमें गाइड किया इसलिए हम सोलर वील हाइड्रो ग्रीन हाइड्रोजन और नुक्लियर एनर्जी पर इन्वेस्मेंट कर रहे हैं आप देखिए भारत जी ट्वेंटी का ऐसा देश है जिसने परिस क्लाइमेट गोल्स को सबसे पहले पुरा कर दिया 2014 के बाद से भारत ने अपनी सोलर एनर्जी इंस्ट्रॉल कैपिसिटी को 30 गुना से ज़्यादा बढाया है हम देश के हर घर को सोलर पावर होम बनाने में जुटे हैं इसके लिए रूप टॉप सोलर का बहुत बड़ा मिशन हमने शुरू किया है आज हमारे रेल्वे स्टेशन और एरपोर्ट सोलराइज हो रहे हैं भारत गरों से लेकर सड़कों तक एनर्जी एफिशन लाइटिंग के राश्टे पर चल पड़ा है इन सारे प्रयासों से भारत भारत में बहुत बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा हो रहे हैं साथ्यों 21 संदिक का महारत एजुकेशन स्कील रिसर्च और इनोवेशन के दम पर आगे बढ़ रहा है आप सभी नालंदा उनिवर्सिटी के नाम से परिचीत हैं कुछ समय पहले ही भारत की प्राचीन नानंदा उनिवर्सिटी नए अवतार में सामने आई है आज सिर्फ उनिवर्सिटी कोई नहीं बलकि नालंदा स्पिरिट को भी रिवाइब कर रहा है पूरी दुनिया के स्टुडेंट्स हारत आकर पड़े हम इस तरह का आधुनिक सिस्टिम बना रहे हैं कि बीटे दस साल में हारत में यह भी जरा आप लोगों को याद रखने जैसी बात बताता हूं मैं कि बीटे दस साल में भारत में हर सप्ता एक युनिवर्सिटी बनी है हर दीन दो नए कॉलेज मने हैं हर दीन एक नई आई टी आई की स्थापना हुई है कि दस साल में ट्रीपल आई टी की संख्या नव से बढ़कर 25 हो चुकी है कि आययम्स की संख्या 13 से बढ़कर 29 हो चुकी है कि एम्ज की संख्या तीन गुना बढ़कर 22 हो चुकी है कि दस साल में मेडिकल कोलेजों की संख्या भी लगवाग दो गुनी हो चुकी है टॉप ग्लोबल युनिवर्सिटी पी आज भारत आराया भारत का नाम है अभी तक दुनिया ने भारत के डिजाइनर्स का तम देखा अब दुनिया डिजाइन इन इंडिया का जलवाद देखेंगे चात्रियों आज हमारी साजेदारी पूरी दुनिया के साथ बढ़ रही है पहले भारत सबसे समान दूरी की निती पर चलता था इक्वल डिस्टन्स अब भारत सबसे समान नज्दिती की निती पर चलता है हम ग्लोबल साउथ की भी बुलंद आवाज बन रहे हैं आपने देखा होगा भारत की पहल पर जी ट्वेंटी समीट में आफ्रिकान यूनियन को स्थाई सदस्यता मिली आज जब भारत ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर कुछ कहता है तो दुनिया सुनती है कुछ समय पहले जब मैंने कहा तो उसकी गंबीरता सब ने समझी साथ्यों आज दुनिया में कही भी संकट आए भारत फर्स्ट रिस्पोंडर के रुप्मे सामने आता कोरोना के समय में हमने 150 से ज़्यादा देशों को वैक्सिन और दवाईयां भेजी कहीं भूकम पाए कहीं साइकलोन आए कहीं ग्रह युत हो हम मदद के लिए सबसे पहले पहुंचते हैं यही हमारे पुर्खों की सीख है यही हमारे समस्कार है साथियों आज का भारत दुरिया में एक नए केटलिक एजन की रूप कर उभर रहा और इसका प्रभाव हर सेक्टर में दिखेगा ग्लोबल ग्रोथ के प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन को स्पीड और स्पीड अप करने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल स्कील गैप को दूर करने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल इनोवेशन को नई दिशा देने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल स्प्राइट चेंड में स्टेबिलिटी के लिए भारत का भूमी का अहम होगा साथियों भारत के लिए शक्ति और सामर्थ का अर्थ है भारत के लिए शक्ति और सामर्थ का अर्थ है ग्यानाया दानाया चेंड रक्षनाया याने नौलेज इत पर शेरींग वेल्स इत पर केरींग पावर इत पर प्रोटेक्टिंग इसलिए भारत की प्राथिक्ता दुनिया में अपना दबाव बढ़ाने की नहीं अपना प्रभाव बढ़ाने की है हम आप की तरह जलाने वाले नहीं हम सूरत के कीरन की तरह रोशनी देने वाले लोग आए हम विश्व पर अपना दबदबाद नहीं चाहते हैं हम विश्व की समृद्धि में अपना सहीयोग बढ़ाना चाहते हैं योग को बढ़ावा देना हो सुपर फूर्ड मिलेट्स को बढ़ावा देना हो मिशन लाइप यानि लाइफ टाइल फर एंडवार्मेंट का वीजन हो भारत जीडीपी सेंट्री ग्रोथ के साथ ही यूमन सेंट्रिक ग्रोथ को भी प्राक्विक्ता दे रहा है मेरा आप से भी आग रहा है यहां मिशन लाइप को जांदा से जांदा प्रमोट करिए हम अपनी लाइफ स्टाइल में थोड़े से बडलाव करके भी परियावरण की बहुत मदद कर सकते हैं अपने सुना होगा और हो सकता है आप मैंसे कुछ लोगोंने इनिस्टिव लिया भी हो आजकल भारत में एक पैड मा के नाम अपनी मा को याद करते हुए एक पैड लगाना मा जिन्दा है तो साथ ले जाना मा नहीं है तो तस्वीर ले जाना एक पैड मा के नाम लगाने का अभियान आद देश के हर कोने कोने में चल रहा और मैं चाहूंगा आप सभी यहां भी ऐसा अभ्यान चलाएं यह हमारी जन्मदाता मा और धर्ती मा दोनों का यश्व बढ़ाएगा साथियों आज का भारत बड़े सपने देखता है बड़े सपनों का पीछा करता है अभी कुछ दिन पहले ही पेरिस ऑलिम्पिक खत्म हुए है अगले ऑलिम्पिक्स का होस यूएसे है जल्द ही आप भारत में भी ऑलिम्पिक्स के साक्षी बनेंगे हम 2036 के ऑलिम्पिक्स की मेजमानी के लिए हर संभो प्रयास कर रहे है स्पोर्ट्स हो बिजनेश हो या फिर एन्वार्मेंट एंटर्टेंड्मेंट आज भारत बहुत बड़े आकर्षन का केंद्र है आज IPL जैसी भारत की लिग्स दुनिया की टॉप लिग्स में से एक है भारत की फिल्में ग्लोबली धुम मचा रही है हारत आच ग्लोबल टुरिजम पे भी पर्चम लहरा रहा है दुनिया के अलग लग देशों में भारत के त्यों हार मनाने की होड है मैं देख रहा हूं इंदिनों हर सहर में लोग नवरातिर का गर्मा सीख रहे हैं यह भारत के प्रति उनका प्यार है साथियों आज हर देश भारत को जादा से जादा समझना चाहता है जानना चाहता है आपको एक और बात जानकर खुशी होगी कल ही अमेरिका ने हमारे करीब तीन सो पुराने जो सिलालेग और मुर्तियां थी जो कभी हिंदुस्तान से कोई चोरी कर गया होगा कोई पंदरासो साल पुरानी कोई दोहजार साल पुरानी तीन सो सिलालेग और मुर्तियां भारत को लोटाई है अभीतार अमेरिका ऐसी लगबग पांचो दरोहरें भारत को लोटा चुका कि यह कोई छोटी सी चीज लोटाने का विशे नहीं है कि हमारी हजारों वर्षों की विरासत का संभान है यह भारत का संभान है और यह आपका भी संभान है मैं अमेरिका की सरकार का इसके लिए बहुत आभारी हूं साथियों भारत और अमेरिका की पांटर्सिप लगातार मजबूत हो रही है हमारी पांटर्सिप ग्लोबल गुड के लिए हैं हम हर छेत्र में सयोग बढ़ा रहे हैं और इसमें आपकी सहुलियत का भी द्यान है मैंने पिछले साल यह गोशना की थी कि सियेटल में हमारी सरकार का नया कॉंसलेट खोलेगी अब यह कॉंसलेट शुरू हो चुका है मैंने दो और कॉंसलेट खोलने के लिए आपके सुजाओं मांगे थे मुझे आपको यह बताते हुए खुशी है कि आपके सुजाओं के बाद भारत ने बोस्टन और लोस एंजलस में कि दो नए कॉंसलेट खोलने का मिरड़ा लिया है मुझे युनिवर्सिटी आफ हुस्टन में थिरु वल्लू और चैर अफ पमिल स्टडिश को एनाउंस करने की भी खुशी है इससे महान तमिल सन थिरु वल्लू और का दर्शन दुनिया तक पहुताने में और मदद मिलेगी साथ्यों आपका ये आयोजन वाकई शांदार रहा है यहां जो कल्टरल प्रोग्रम हुआ वह अद्भूत था मुझे यह भी बताया गया है कि इस एवेंट के लिए हजारों लोग और भी आना चाहते थे लेकिन वेन्यू छोटा पड़ गया जिन साथ्यों से मैं यहां मिल नहीं पाया उनसे मैं ख्षमा चाहता हूं उन सभी से अगली बार मुलाकात होगी किसी और दिन किसी और वेन्यू भर लेकिन मैं जानता हूं पुद्षा ऐसा ही होगा जोश ऐसा ही होगा आप ऐसे ही स्वस्त रहे सम्रुद्ध रहे भारत अमेरिका दोस्ती को ऐसे ही मजबूत करते रहे इसी कामरा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ भोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद